हेलो फ्रेंड, मैं हूं वरुण और आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Study Team में। तो आज की इस क्लास में हम महत्वपूर्ण सूचकांक 2023 के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट इंडेक्स के 2023 के बारे में हम इस क्लास में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह टॉपिक आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है, तो पूरा वीडियो आप जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 Q2 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है। ठीक है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 Q2 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है वो आपको बताना है। तो कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो वो रहा है सिंगापुर। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। चलिए डिटेल में जानते हैं। ठीक है, बात करते हैं कि भारत का स्थान हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 Q2 में भारत का स्थान अस्सीवां रहा है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, सबसे सबसे कम शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है? तो वो अफगानिस्तान का है। ये भी, इसको ये भी याद रखिएगा, परीक्षा में पूछता है। ठीक है, बात करते हैं जारीकर्ता कौन है? तो जारीकर्ता Henley and partners research team द्वारा इसको जारी किया जाता है। ठीक है, अगर क्वेश्चन पूछे कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में इस Q2 में भारत का स्थान कौन है, तो भारत का स्थान है अस्सीवां। ठीक है, चलिए आगे पढ़ते हैं। आगे हम जानेंगे कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 Q1, ठीक है, अभी हमने जो पढ़ा वो Q2 था। अब ये है कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 Q1 में शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? तो शीर्ष स्थान पे जापान रहा है। Q2 में शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? तो Q2 में शीर्ष स्थान पे सिंगापुर रहा है और Q1 में शीर्ष स्थान पे जापान है। और इसमें भारत, भारत का स्थान कौन है? तो ये 85 नंबर है भारत का स्थान। ठीक है, तो इसको आप लोग जरूर से याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत 126वें स्थान पर रहा है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, स्थान पर रहा है तो यह 126वें स्थान पर रहा है। सूचकांक में पहला स्थान किसका था? तो पहला स्थान है आइसलैंड का। ठीक है, सूचकांक में पहला स्थान आइसलैंड का है। सबसे आखिरी स्थान किसका है? तो वह है अफगानिस्तान का। ये एक सौ तिरसठवां उसका स्थान है अफगानिस्तान का। जारीकर्ता कौन है? तो यह institute of economics and institute for economics and peace, ये कहाँ है? ये न्यूयॉर्क अमेरिका, इसके द्वारा क्या है, इसको जारी किया जाता है इस सूचकांक को। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? ठीक है, वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? ठीक है, हमको बताना है कि शीर्ष स्थान पे कौन रहा है। तो शीर्ष स्थान पे कौन रहा है? डेनमार्क। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। भारत वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में 40वें स्थान पे। अगर क्वेश्चन पूछे कि भारत वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 में चौथे स्थान पे है? तो वो चालीसवें स्थान पे है, ठीक है। और इसको जारी कौन करता है? तो इसको जारी करता है institute for management development IMD Switzerland के द्वारा इसको जारी किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली शक्तिशाली सेना किस देश के पास है? ठीक है, ग्लोबल फायर इंडेक्स 2023 के अनुसार 2023 के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेना किस देश के पास है? तो यह है अमेरिका के पास, ठीक है। अमेरिका के पास क्या है कि दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे जानेंगे कि भारत का स्थान इसमें चौथा है, तो भारत का स्थान इसमें चौथा है, ठीक है। भारत का स्थान इसमें चौथा है। और सबसे सबसे कम शक्तिशाली सेना किस देश की है? तो सबसे कम शक्तिशाली देश सेना भूटान की है। इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है वैश्विक लैंगिक अंतर सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? वैश्विक लैंगिक अंतर सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पे रहा है? तो किस स्थान पर रहा है? तो यह एक सौ सत्ताईसवें स्थान पे रहा है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। सूचकांक में पहला स्थान की बात करें तो पहला स्थान आइसलैंड का रहा है। और जारी करता यानी इसको जारी कौन करता है? तो इसको जारी करता है विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यू ई एफ स्विट्जरलैंड के द्वारा इसको जारी किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 के अनुसार दुनिया के सबसे खुशहाल देशों की सूची में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? ठीक है, हमको बताना है कि विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 के अनुसार 2023 के अनुसार सबसे खुशहाल देशों की सूची में शीर्ष स्थान पे यानी पहले स्थान पे सबसे खुशहाल देश कौन सा है वो, तो सबसे खुशहाल देश वो है फिनलैंड है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रैंकिंग में भारत के स्थान की बात करें तो भारत एक सौ छब्बीसवें स्थान पे है। ठीक है, इसको आप लोग स्टार लगा लीजिएगा, ये परीक्षा में क्वेश्चन जरूर पूछता है। ठीक है, सबसे निचले निच, निचला स्थान किसका है? तो सबसे निचला स्थान अफगानिस्तान का है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक 2020-21 में बड़े राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पे रहा है? तो कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पे रहा है इसमें हमको बताना है। तो हमको बताना है कि नीति आयोग के वार्षिक स्वास्थ्य सूचकांक 2020-21 में बड़े राज्यों की श्रेणी में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो वो रहा है केरल रहा है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। छोटे राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान पे शीर्ष स्थान किसका रहा है? तो वो त्रिपुरा रहा है। ठीक है, क्वेश्चन पूछे अभी हमने जो बताया तो वो बड़े राज्यों की श्रेणी में था। अगर क्वेश्चन छोटे श्रेणी के राज्यों में पूछे तो सबसे पहला स्थान त्रिपुरा का है, और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में पूछे तो सबसे पहला स्थान लक्षद्वीप का है। इसको आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला भारत मिशन ग्रामीण चरण स्वस्थ स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण सेकेंड के तहत भारत में किस राज्य के 100 परसेंट गाँव को खुले में शौच मुक्त यानी ओडीएफ प्लस घोषित किया गया है। तो किस राज्य के, तो कौन सा वो राज्य है? तो वो है तेलंगाना। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, ओडीएफ प्लस गांवों के उच्चतम प्रतिशत वाले राज्यों में तेलंगाना क्या है? तेलंगाना में हंड्रेड परसेंट इस हंड्रेड परसेंट है। तो यह किस पे है? तो यह पहले स्थान पे है। दूसरे स्थान पे कर्नाटक, इसका परसेंटेज कितना है? तो इसका परसेंट है निन्यानवे पॉइंट फाइव परसेंट है, यह दूसरे स्थान पे। और तीसरे स्थान पे तमिलनाडु है। ठीक है, तीसरे स्थान पे तमिलनाडु है। बात करते हैं कि छोटे राज्यों में शीर्ष शीर्ष स्थान किसका है? तो वो गोवा का है। ठीक है, गोवा का छोटे राज्यों में शीर्ष स्थान गोवा का है। और इसको, इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है? तो यह जल शक्ति मंत्रालय द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है। इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2023 एस एफ एस आई 2023 में बड़े राज्यों की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पे रहा है? कौन सा राज्य रहा है? तो यह केरल रहा है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, छोटे राज्यों में पहला स्थान की बात करें तो छोटे राज्यों में पहला स्थान किसमें रहा, किसका रहा है? तो वो गोवा का रहा है। ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश में पहला स्थान किसका रहा है? तो यह जम्मू कश्मीर का रहा है। ठीक है, इसको जारी कौन करता है? तो इसको जारी करता है भारतीय खाद्य संरक्षा संरक्षा और मानक प्राधिकरण F S S A I के द्वारा इसको जारी किया जाता है, यानी food safety and standard authority of India के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, है के, के, के वार्षिक दुख सूचकांक के अनुसार दुनिया में सबसे दुखी देशों की सूची में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? ठीक है, दुनिया के सबसे दुखी देशों की सूची में सबसे शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो यह है जिम्बाब्वे। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, भारत इस सूची में 103 स्थान पे है, अमेरिका इस सूची में एक स्थान पे है। ठीक है, अगर भारत की भारत की भारत का स्थान पूछे तो भारत कितने स्थान पे है? तो भारत एक सौ तीनवें स्थान पे है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, भारत में सबसे अधिक संपत्ति वाले मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ठीक है, भारत में सबसे अधिक संपत्ति वाले मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो कौन है सबसे ज्यादा जिनके पास संपत्ति है? तो वो है जगमोहन रेड्डी। यह कहाँ के हैं? यह आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगमोहन रेड्डी 510 करोड़ के साथ इस लिस्ट में सबसे ऊपर पे हैं। ठीक है, 510 करोड़ के साथ। वहीं पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के पास सबसे कम करीब 15 लाख रुपए की संपत्ति है और यह क्या है, सबसे कम सबसे कम संपत्ति वाली मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पहली जल शक्ति जनगणना 2023 के अनुसार भारत में सबसे ज्यादा जल संरचनाएं किस राज्य में है? तो किस राज्य में है सबसे ज्यादा जल संरचनाएं? तो यह है पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए विस्तार से जानते हैं। तो पहली जल शक्ति जनगणना 2023 के अनुसार पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा 7.47 लाख जल संरचनाएं हैं। ठीक है, पहला यह जनगणना अगर पूछे कि जल शक्ति जनगणना 2023, तो यह पहली जनगणना है, ठीक है। और इसमें पश्चिम बंगाल सबसे ज़्यादा जल संरचनाएं पश्चिम बंगाल में हैं। बात करते हैं सबसे कम, तो सबसे सिक्किम में सबसे कम जल संरचनाएं हैं, कितनी? तो 134 जल संरचनाएं हैं। और जल संरचना योजना को लागू करने में अग्रणी राज्य कौन सा रहा है? तो वो महाराष्ट्र है। इसको भी आप लोग याद रखिएगा, परीक्षा में पूछ सकता है। आगे जानते हैं कि पानी टैंकों की सबसे अधिक संख्या कहाँ, किस राज्य में है? तो वह है आंध्र प्रदेश में। झीलों की सबसे अधिक संख्या कहाँ है? तो यह तमिलनाडु में है। और इसको, इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है? तो इसको जारी करता है जल शक्ति मंत्रालय, इस रिपोर्ट को जारी करता है। अगले क्वेश्चन पे आते अगला क्वेश्चन है कि सार्वजनिक परिवहन वाले दुनिया के सबसे अच्छे शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पे रहा है? ठीक है, सार्वजनिक परिवहन वाले दुनिया के सबसे अच्छे शहरों की सूची में कौन सा शहर सब शीर्ष स्थान पर रहा है? तो यह है बर्लिन, जर्मनी का बर्लिन। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। बर्लिन क्या है? यह सबसे अच्छे शहरों में, यानी सार्वजनिक परिवहन वाले दुनिया के सबसे अच्छे शहरों की सूची में शीर्ष स्थान पे बर्लिन है। ठीक है, मुंबई इस सूची में शामिल होने वाला भारत का एकमात्र शहर है। ठीक है, भारत का एकमात्र शहर कौन सा है? तो वह मुंबई है, जो उन्नीसवें स्थान पे रहा है। ठीक है, इस सूची में चेक गणराज्य की राजधानी प्राग दूसरे स्थान पे, जबकि तीसरे स्थान पे जापान की राजधानी टोक्यो। ठीक है, तीसरे स्थान पे जापान की राजधानी टोक्यो रही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है, जापान को छोड़, सॉरी, जापान को पछाड़ कर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्टील उत्पादक देश कौन सा बन, बना है? ठीक है, कौन सा बना है, कौन सा देश बना है? तो यह भारत बना है, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्टील उत्पादक देश। किसको पछाड़ के? तो जापान को पछाड़ के। ठीक है, ठीक है, दुनिया का शीर्ष उत्पादक, शीर्ष स्टील उत्पादक देश कौन सा है? तो वो चीन है। ठीक है, चीन सबसे ज़्यादा स्टील का उत्पादन करता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, अगस्त 2023 में जारी एफ I H पुरुष हॉकी रैंकिंग में कौन सी टीम शीर्ष स्थान पे रही है? तो कौन सी टीम शीर्ष स्थान पे रही है किसमें? तो एफ I H पुरुष हॉकी रैंकिंग में। तो कौन सी टीम रही है? तो यह नीदरलैंड रही है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। भारत टीम का स्थान इसमें तीसरा रहा है। ठीक है, नीदरलैंड फर्स्ट पे रहा है और तीसरे स्थान पे भारत, भारतीय टीम का स्थान है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, 2023 में जारी टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार वर्ष 2022 में दुनिया में ड्राइव करने के लिए दूसरा सबसे धीमा शहर कौन सा है? ठीक है, तो कौन सा शहर है वो? ऑप्शन सही होगा तो यह होगा इसमें, वो है बेंगलुरु, भारत। ठीक, भारत का बेंगलुरु। यह क्या है कि टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार 2022 में दुनिया में ड्राइव करने के लिए सब, सब दूसरा सबसे धीमा शहर है। ठीक है, दूसरा सबसे धीमा शहर है।
वहीं हैवी ट्रैफिक वाले शहरों में पहला स्थान किसका है? तो वो लंदन का है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला, वैश्विक श्रम लचीलापन सूचकांक 2023 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है इसमें? तो वैश्विक श्रम लचीला लचीलापन सूचकांक में तो कौन रहा है? तो यह डेनमार्क रहा है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, भारत का स्थान इसमें पैंसठवां इसमें भारत का स्थान रहा है। जारी करता जारी करता है व्हाइट सील्ड, यह अमेरिका के द्वारा जारी किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला, विश्व के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? विश्व के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग 2023 में भारत का स्थान चौथा रहा है, वो हमको बताना है। तो भारत का स्थान चौथा रहा है तो यह सतहत्तरवां रहा है। ऑप्शन नंबर बी सही। इस सूची में वेनेजुएला को शीर्ष स्थान दिया गया है। इसके बाद पापुआ न्यू गिनी सेकंड पे है और अफगानिस्तान तीसरे स्थान पर है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा आपराधिक देशों की रैंकिंग में सब शीर्ष स्थान किसका है? तो वेनेजुएला का है, सेकंड पे पापुआ न्यू गिनी है और थर्ड पे अफगानिस्तान है। ठीक है, तुर्की, जर्मनी और जापान सबसे कम आपराधिक देशों में बानवेवें, सौवें और एक सौ पैंतीसवें स्थान पे रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो यह अड़तीसवें स्थान पे रहा है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। पहला स्थान की बात करें तो पहला स्थान सिंगापुर का है। इसको जारी कौन करता है? तो इसको जारी करता है विश्व बैंक। यह कहाँ पे है? तो वाशिंगटन डीसी यूएसए में है। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसमें बी सही होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है तो 2023 में एस I P R I द्वारा जारी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार किस देश के पास सबसे अधिक परमाणु हथियार है? ठीक है, किस देश के पास सबसे अधिक परमाणु हथियार है? किस देश के पास सबसे ज़्यादा परमाणु हथियार है? तो वह है रूस के पास। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। परमाणु हथियारों की सूची में रूस के पास दुनिया में सर्वाधिक चार हजार चार सौ नवासी परमाणु हथियार हैं। रूस के बाद अमेरिका के पास 3708 परमाणु हथियार हैं। वहीं भारत के पास बात करें कि भारत के पास वर्तमान में वर्तमान समय में एक सौ चौंसठ परमाणु हथियार हैं। ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट 2023 में कौन सा शहर पहले स्थान पर रहा है? Global global startup ecosystem report 2023 के अनुसार कौन सा शहर है जो पहले स्थान पे रहा है? तो कौन सा है? तो वह है सिलिकॉन वैली, कहाँ पे? अमेरिका में। ठीक है, यह क्या है? शीर्ष स्थान पे रहा है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, भारत और भारत, अमेरिका और चीन के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम बना है। भारत, अमेरिका और चीन के बाद दुनिया का सबसे दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम बना है। ठीक है, भारत, भारतीय शहर बेंगलुरु का स्थान इसमें बीसवां है और इसको जारी करता है जीनोन, इसको जारी करता है। ठीक है, अगर क्वेश्चन पूछे कि ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट 2023 में भारत का कौन सा शहर शामिल है और यह किस चौथे नंबर पे है, तो वो है, वो शहर है बेंगलुरु और ये चौथे नंबर पे है तो बीसवें नंबर पे है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला अगस्त 2023 में I Q air द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा है? तो कौन सा शहर शीर्ष स्थान पर रहा है? तो वो है Jakarta, Indonesia. Option number D सही होगा। ठीक है, इंडोनेशिया के जकार्ता में वायु प्रदूषण का मुख्य कारण शुष्क मौसम और मोटर वाहनों से निकलने वाला धुआं है। ठीक है, लगभग हर समय जकार्ता की हवा इंडेक्स पी हर समय जकार्ता की हवा इंडेक्स हवा इंडेक्स पीएम 2.5 रहती है, जो सांस के लिए काफ़ी हानिकारक है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है 2023 में जारी लघु सिंचाई योजना की छठी गणना की रिपोर्ट के अनुसार सबसे अधिक लघु सिंचाई योजना किस राज्य में है? ठीक है, सबसे अधिक लघु लघु सिंचाई योजना किस राज्य में है? तो वो है उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, उत्तर प्रदेश में लगभग सत्रह प्रतिशत लघु सिंचाई योजनाएं स्थित हैं। कितना? सत्रह परसेंट। लघु सिंचाई योजना से आशय सिंचाई के उन साधनों से है जो लगभग 2000 हेक्टेयर भूमि को कवर करते हैं। ठीक है, इसको जारी करता है जल शक्ति मंत्रालय, इसको जारी करता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत किस स्थान पर रहा है 2023 में? तो यह रहा है बयालीसवें स्थान पे। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। इसको आप लोग डबल स्टार लगा लीजिएगा, ये क्वेश्चन परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। अगले क्वेश्चन, अगला आगे जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में क्या है कि पहले स्थान पे अमेरिका रहा है, इसके बाद यूनाइटेड किंगडम दूसरे स्थान पे और फ्रांस तीसरे स्थान पे रहा है। इसको जारी करता है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स, इसको जारी करता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है the state of world population report 2023 के अनुसार चीन को पछाड़कर दुनिया का सर्वाधिक आबादी वाला देश कौन सा बन गया बना है? तो दुनिया को पछाड़ के सर्वाधिक आबादी वाला देश कौन बना है? तो वो भारत बना है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की आबादी वन एक सौ बयालीस दशमलव आठ छः करोड़ पहुंच गई है। ठीक है, कि इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की आबादी कितनी पहुंच गई है? तो एक सौ बयालीस दशमलव आठ छः करोड़ पहुंच गई है, जबकि चीन की जनसंख्या एक सौ बयालीस दशमलव पाँच सात करोड़ है। तो यह है कि भारत चीन को पछाड़ के चीन को पछाड़ के सर्वाधिक आबादी वाला देश बन गया है। ठीक है, इस रिपोर्ट को जारी करता है संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष। ठीक है, इसको जारी करता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? ठीक है, नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो वो रहा है तमिलनाडु। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, पहाड़ी हिमालयी राज्यों की बात करें तो इसमें पहला स्थान उत्तराखंड का है। छोटे राज्यों की बात करें तो पहला स्थान गोवा का है और केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो पहला स्थान जम्मू कश्मीर का है। ठीक है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2023 2022 नामक रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक बाघों की संख्या वाला राज्य कौन सा है, कौन सा बना है? ठीक है, तो हमको बताना है कि सर्वाधिक बाघों वाला राज्य कौन सा बना है, तो कौन सा है वो? तो वो है मध्य प्रदेश। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, इस रिपोर्ट के अनुसार बाघों की सबसे बड़ी आबादी सात सौ पचासी यह कहाँ पे है? तो सबसे ज़्यादा बाघ मध्य प्रदेश में है। इसके बाद कर्नाटक में पाँच सौ तिरसठ बाघ हैं और कर्नाटक में पाँच सौ तिरसठ बाघ हैं, तो यह दूसरे नंबर पे है। तीसरे नंबर पे उत्तराखंड है, यहाँ पे 560 बाघ है और चौथे नंबर पे महाराष्ट्र है, यहाँ पे 444 बाघ है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ शहर का पुरस्कार किसने जीता है? राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ शहर का पुरस्कार किस किसने जीता है? तो किसने जीता है? वह इंदौर ने जीता है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। स्मार्ट शहरों के बीच अनुकरणीय प्रदर्शन के लिए सूरत और सूरत और आगरा को दूसरा और तीसरा स्थान मिला है। ठीक है, दूसरे स्थान की बात करें तो सूरत को और तीसरा स्थान आगरा को मिला है। ठीक है, राज्यों की श्रेणी में प्रथम स्थान किसका रहा है? तो वो मध्य प्रदेश का रहा है। इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो केंद्र केंद्र शासित प्रदेश में प्रथम स्थान किसका रहा है? तो वो चंडीगढ़ का रहा है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? तो वो रहा है डेनमार्क। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, भारत का स्थान की बात करें तो भारत 180वें स्थान पे यानी सबसे आखिर में भारत का स्थान है। किस कहाँ किसमें? तो पर्यावरण प्रदूषण सूचकांक 2022 के अनुसार भारत का स्थान 180 है। ठीक है, सबसे आखिर में। इसको जारी कौन करता है? तो इसको जारी करता है येल विश्वविद्यालय अमेरिका और कोलम कोलंबिया विश्वविद्यालय इसको जारी करता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 सीसीपीआई 2023 में भारत किस स्थान पे रहा है? तो किस स्थान पे भारत रहा है? सीसीपीआई क्या है? सीसीपीआई यानी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भारत का स्थान, तो भारत का स्थान भारत का स्थान आठवां रहा है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है कि वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 के अनुसार भारत आतंकवाद से आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में किस स्थान पे रहा है? तो किस स्थान पे रहा है भारत? भारत तेरहवें स्थान पे रहा है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, इस रिपोर्ट के अनुसार आतंकवाद प्रभावित देशों में अफगानिस्तान पहले स्थान पर और बुर्किना फासो दूसरे स्थान पे और सोमालिया तीसरे स्थान पे है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है freedom in the world index 2023 के अनुसार दुनिया के सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा किसे मिला है? ठीक है, तो freedom in the world index 2023 के अनुसार दुनिया के सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा किसे मिला है? तो वो मिला है तिब्बत को। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, तिब्बत इस सूची में लगातार तीसरे वर्ष दक्षिणी सूडान और सीरिया के सबसे सीरिया के साथ सबसे निचले पायदान पर है। ठीक है, सीरिया के साथ सबसे निचले पायदान पे है। भारत का स्थान इसमें बात करें तो यह छाछठवें स्थान पे है और जारी करता है इसको कौन जारी करता है? तो यह फ्रीडम हाउस अमेरिका द्वारा इसको जारी किया जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है? चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का स्थान क्या रहा है? तो भारत का स्थान क्या रहा है? तो इसमें तो इसमें भारत 108वें स्थान पे रहा है। ठीक है, सूचकांक में पहले स्थान की बात करें तो इसमें पहला स्थान डेनमार्क का रहा है। इसको जारी कौन करता है? तो we dam institute इसको जारी करता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है वैश्विक दासता सूचकांक 2023 के अनुसार दुनिया का सर्वाधिक दासता वाला देश कौन सा है? ठीक है, वैश्विक दासता सूचकांक 2023 के अनुसार दुनिया का सर्वाधिक दासता वाला देश कौन सा है? तो कौन सा देश है? तो वो है उत्तर कोरिया। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है, अधिकतम दासता प्रसार वाले देशों में उत्तर कोरिया 104.6 अंकों के साथ पहले स्थान पे, इरिट्रिया 90.3 अंकों के साथ दूसरे स्थान पे और मॉरिटानिया यह बत्तीस दशमलव जीरो यानी बत्तीस अंकों के साथ यह तीसरे स्थान पे है। सबसे कम प्रचलन वाले देश इसमें स्विट्जरलैंड, नॉर्वे और जर्मनी है। ठीक है, सबसे कम प्रचलन यानी सबसे कम दास्ता यानी दास्ता वाला देश कौन है? तो वो है स्विट्जरलैंड, नॉर्वे और जर्मनी है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है सामुदायिक भावना सूचकांक 2023 के अनुसार दुनिया के सबसे फ्रेंडली शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पे रहा है? तो कौन सा शहर रहा है? तो वह है टोरंटो। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, गैर मूल निवासियों के लिए दुनिया के सबसे कम अनुकूल शहर कौन सा है? तो वो है घाना। ठीक है, गैर मूल निवासियों के लिए दुनिया के सबसे कम अनुकूल शहर घाना है। भारत की राजधानी नई दिल्ली और मुंबई दुनिया के सबसे अमित्र शहरों में से एक है, जिसमें नई दिल्ली तीसरा और मुंबई छठा स्थान है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है ऊर्जा संचरण सूचकांक 2023 में भारत का भारत किस स्थान पर रहा है? ऊर्जा संचरण सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पे रहा है? तो किस स्थान पे रहा है? तो यह सड़सठवें स्थान पे रहा है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, सूचकांक में पहले स्थान की बात करें तो पहला स्थान स्वीडन का है और इसको जारी करता है विश्व आर्थिक मंच कोलो, कोलोनी स्विट्जरलैंड के द्वारा इसको जारी किया जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी के मामले में दक्षिण एशियाई देशों की सूची में भारत किस स्थान पर है? बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी के मामले में दक्षिण एशियाई देशों की सूची में भारत का स्थान हमको बताना है कि भारत का चौथा स्थान है, तो भारत का छठा स्थान है, छठे नंबर पे है। ठीक है, आगे जानते हैं कि दक्षिण एशियाई में भारत तिरालीस प्रतिशत के कुल स्कोर के साथ छठे स्थान पे है। वहीं दक्षिण एशियाई में पहला स्थान किसका है? तो भूटान का है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है वैश्विक लिवेबिलिटी सूचकांक 2023 में दुनिया के सबसे अधिक रहने योग्य शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष स्थान पे रहा है? तो दुनिया के सबसे अधिक रहने योग्य शहरों की सूची में शीर्ष स्थान पे कौन सा शहर है? तो यह है ऑस्ट्रिया का वियना शहर। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, इस सूचकांक में चार भारतीय शहर कौन कौन से हैं? तो वह है नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और बेंगलुरु। क्या है कि एशिया प्रशांत शहरों में पैंतालीसवें और पचासवें स्थान पे हैं। ठीक है, दुनिया का सबसे कम रहने योग्य शहर कौन सा है? तो वह है दमिश्क। सीरिया की राजधानी दमिश्क है। यह दुनिया का सबसे कम रहने योग्य शहर है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। इस सूचकांक को जारी करने वाला है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट लंदन के द्वारा इसको जारी किया जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में कौन सा शहर पहले स्थान पर रहा है? स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में कौन सा शहर पहले स्थान पर रहा है? तो यह है इंदौर। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इसको भी आप लोग डबल स्टार लगा लीजिएगा, ये परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आगे जानते हैं कि 10 लाख से ज्यादा आबादी वाले शहरों की सूची में एक सौ सत्तासी अंकों के साथ इंदौर स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में पहला स्थान पर रहा है। ठीक है, कितने अंकों के साथ? तो एक सौ सत्तासी अंकों के साथ इंदौर स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में पहले स्थान पर रहा है। शीर्ष तीन शहरों की बात करें तो इंदौर, आगरा और ठाणे, ये क्या है? इंदौर एमपी का है और आगरा यूपी और ठाणे महाराष्ट्र। ये सब, ये तीनों शहर क्या है? शीर्ष तीन शहर हैं वायु सर्वेक्षण 2023 में। इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है? तो इस रिपोर्ट को जारी करता है केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा इसको जारी किया जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पे रहा है? तो किस स्थान पर रहा है? तो भारत एक सौ इकसठवें स्थान पे रहा है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक है, सूचकांक में पहले स्थान की बात करें तो पहला स्थान नॉर्वे का रहा है। आखिरी स्थान की बात करें तो उत्तर कोरिया का रहा है। और इसको जारी कौन करता है? तो इसको जारी करता है without borders without borders Paris France के द्वारा इसको जारी किया जाता है। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।